दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है rdeducation. दोस्तों, एक बार फिर हम आपके लिए नई वैकेंसी की जानकारी लेकर आए हैं, जो कि Central University of Rajasthan की तरफ से है। Central University of Rajasthan ने 60 अलग अलग पदों पर भर्ती की अधिसूचना जारी की है, जिसमें पीए यानी कि personal assistant, scientist, MTS, junior translator, driver, LDC, UDC, nursing officer, cook, professional assistant, librarian, pharmacist, private secretary और अन्य कई पदों पर वैकेंसी निकाली है और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इस वैकेंसी में आप 4 मई 2022 से अप्लाई कर सकते हैं। तो क्या है इस वैकेंसी की पूरी जानकारी, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन का नाम है Central University of Rajasthan. Job category है यूनिवर्सिटी जॉब और कॉलेज जॉब। जॉब नेम है वेरियस जॉब, यानी कि अलग अलग तरह की जॉब इसमें निकाली गई है। जॉब लोकेशन नेम है अजमेर। क्वालिफिकेशन इसमें टेंथ पास, ट्वेल्थ पास, एमए और बीए मांगी गई है। टोटल वैकेंसी है 60 पदों पर। इस वैकेंसी में रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया 4 मई 2022 से शुरू हो चुकी है और इसकी लास्ट डेट 10 जून 2022 है। अप्लाई मोड इसका ऑनलाइन है। चलिए जानते हैं इसकी बाकी की डिटेल। दोस्तों, इस वैकेंसी में पीए की एक पोस्ट है, इंफॉर्मेशन साइंटिस्ट की एक पोस्ट है, एमटीएस की 6 पोस्ट है, जूनियर ट्रांसलेटर की एक पोस्ट है, ड्राइवर की एक पोस्ट है, एलडीसी की 9 पोस्ट है, यूडीसी की एक पोस्ट है, नर्सिंग ऑफिसर की एक पोस्ट है, कुक की एक पोस्ट है, पर्सनल असिस्टेंट की एक पोस्ट है, लाइब्रेरियन की एक पोस्ट है, फार्मासिस्ट की एक पोस्ट है, प्राइवेट सेक्रेटरी की 4 पोस्ट है, स्टेटिस्टिकल असिस्टेंट की एक पोस्ट है, किचन अटेंडेंट की 2 पोस्ट है, लाइब्रेरी अटेंडेंट की 3 पोस्ट है, लेबोरेटरी अटेंडेंट की 9 पोस्ट है, लेबोरेटरी असिस्टेंट की 5 पोस्ट है, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की 3 पोस्ट है, सिस्टम एनालिस्ट की एक पोस्ट है, असिस्टेंट की एक पोस्ट है, ड्रेसर की एक पोस्ट है, टेक्निकल असिस्टेंट की 4 पोस्ट है और डिप्टी लाइब्रेरियन की एक पोस्ट है। इस तरह से टोटल 60 पदों पर Central University of Rajasthan ने रिक्वायरमेंट निकाली है। चलिए जानते हैं अब क्वालिफिकेशन के बारे में। पीए की पोस्ट के लिए नंबर 1, किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से स्नातक की डिग्री पास होना अनिवार्य है। नंबर सेकंड, अंग्रेजी और हिंदी में आशु लिपि में प्रवीणता, न्यूनतम गति 80 शब्द प्रति मिनट के साथ। नंबर थर्ड, 35 और 30 शब्द प्रति मिनट की न्यूनतम गति के साथ अंग्रेजी और हिंदी में टाइपिंग दक्षता होनी चाहिए। नंबर 4, कंप्यूटर अनुप्रयोगों का ज्ञान होना चाहिए। और नंबर 5, केंद्र या राज्य सरकारों, विश्वविद्यालय या अनुसंधान संस्थान या स्वायत्त संगठन में आशुलिपि के रूप में एक वर्ष का अनुभव होना आवश्यक है। अब बात करते हैं इंफॉर्मेशन साइंटिस्ट की पोस्ट के लिए। तो इसके लिए फर्स्ट क्लास एमई या एमटेक होना जरूरी है, या फिर 3 साल के प्रासंगिक अनुभव के साथ फर्स्ट क्लास बीई बीटेक होना आवश्यक है।
या फिर तीन साल के प्रासंगिक अनुभव के साथ कंप्यूटर एप्लीकेशन यानी कि एमसीए में मास्टर होना अनिवार्य है या फिर फर्स्ट क्लास एमएससी होना आवश्यक है किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय और संस्थान से तीन साल के प्रासंगिक अनुभव के साथ में। अब बात करते हैं एमटीएस की पोस्ट के लिए। एमटीएस की पोस्ट के लिए मैट्रिक या उसके समकक्ष पास होना अनिवार्य है और साथ में आईटीआई भी मांगी गई है। जूनियर ट्रांसलेटर की पोस्ट के लिए डिप्लोमा और एमए की डिग्री मांगी गई है। ड्राइवर की पोस्ट के लिए tenth pass, LMV driving licence और एचएमवी ड्राइविंग लाइसेंस मांगा गया है। एलडीसी की पोस्ट के लिए हिंदी इंग्लिश टाइपिंग और बीए की डिग्री मांगी गई है। यूडीसी की पोस्ट के लिए एमए और बीए की डिग्री मांगी गई है। नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट के लिए बीएससी और डीजीएनएम नर्सिंग मांगी गई है। कुक की पोस्ट के लिए टेंथ पास और आईटीआई यहाँ पर मांगा गया है। पर्सनल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए हिंदी इंग्लिश टाइपिंग और बैचलर की डिग्री यहाँ पर मांगी गई है। लाइब्रेरियन की पोस्ट के लिए पीएचडी और मास्टर की डिग्री यहाँ पर मांगी गई है। फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए टेंथ पास, ट्वेल्थ पास और बी फार्मा यहाँ पर मांगा गया है। प्राइवेट सेक्रेटरी की पोस्ट के लिए हिंदी इंग्लिश टाइपिंग और बैचलर की डिग्री यहाँ पर मांगी गई है। स्टेटिस्टिकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए एमए की डिग्री यहाँ पर मांगी गई है। किचन अटेंडेंट के पोस्ट के लिए टेंथ पास और आईटीआई यहाँ पर मांगी गई है। लाइब्रेरियन अटेंडेंट की पोस्ट के लिए टेंथ पास, ट्वेल्थ पास यहाँ पर मांगी गई है। लेबोरेटरी अटेंडेंट की पोस्ट के लिए टेंथ पास और ट्वेल्थ पास यहाँ पर मांगा गया है। लेबोरेटरी असिस्टेंट की पोस्ट के लिए यहाँ पर बैचलर की डिग्री मांगी गई है। सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए एमई और एमटेक यहाँ पर मांगा गया है। सिस्टम एनालिस्ट की पोस्ट के लिए BE, ME, BTech, MTech, MCA और एमएससी यहाँ पर मांगी गई है। असिस्टेंट की पोस्ट के लिए एमए और बीए की डिग्री यहाँ पर मांगी गई है। ड्रेसर की पोस्ट के लिए टेंथ पास यहाँ पर मांगा गया है। टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए बीई, बीटेक, एमएससी और बीए की डिग्री यहाँ पर मांगी गई है। और डिप्टी लाइब्रेरियन की पोस्ट के लिए पीएचडी और एमए की डिग्री मांगी गई है। अब बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। तो पीए की पोस्ट के लिए मैक्सिमम एज लिमिट 35 साल, इंफॉर्मेशन साइंटिस्ट की पोस्ट के लिए 40 साल, एमटीएस की पोस्ट के लिए 30 साल, जूनियर ट्रांसलेटर की पोस्ट के लिए 35 साल, ड्राइवर की पोस्ट के लिए 30 साल, एलडीसी की पोस्ट के लिए 30 साल, यूडीसी की पोस्ट के लिए 32 साल, नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट के लिए 35 साल, कुक की पोस्ट के लिए 30 साल, पर्सनल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए 32 साल, लाइब्रेरियन की पोस्ट के लिए सत्तावन साल, फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए 32 साल, प्राइवेट सेक्रेटरी की पोस्ट के लिए 35 साल, स्टेटिस्टिकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए 32 साल, किचन अटेंडेंट की पोस्ट के लिए 30 साल, लाइब्रेरी अटेंडेंट की पोस्ट के लिए 30 साल, लेबोरेटरी अटेंडेंट की पोस्ट के लिए 30 साल।
लेबोरेटरी असिस्टेंट की पोस्ट के लिए 30 साल, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए 35 साल, सिस्टम एनालिस्ट की पोस्ट के लिए 40 साल, असिस्टेंट की पोस्ट के लिए 35 साल, ड्रेसर की पोस्ट के लिए 30 साल, टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए 32 साल और डिप्टी लाइब्रेरियन की पोस्ट के लिए 55 साल एज लिमिट यहाँ पर रखी गई है। चलिए बात करते हैं अब एप्लीकेशन फीस के बारे में। तो जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए पंद्रह सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रखी गई है और SC, ST, PWBD, women candidates के लिए किसी तरह की कोई एप्लीकेशन फीस नहीं ली जाएगी। और साथ ही Central University of Rajasthan के रेगुलर एम्प्लॉय के लिए किसी तरह का कोई एप्लीकेशन फीस नहीं ली जाएगी। अब बात करते हैं सैलरी डिटेल के बारे में। तो पीए की पोस्ट के लिए आपको लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग सैलरी दी जाएगी। इंफॉर्मेशन साइंटिस्ट की पोस्ट के लिए लेवल टेन के अकॉर्डिंग, एमटीएस की पोस्ट के लिए लेवल वन के अकॉर्डिंग, जूनियर ट्रांसलेटर की पोस्ट के लिए लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग, ड्राइवर की पोस्ट के लिए लेवल सेकंड के अकॉर्डिंग, एलडीसी की पोस्ट के लिए लेवल सेकंड के अकॉर्डिंग, यूडीसी की पोस्ट के लिए लेवल फोर के अकॉर्डिंग, नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट के लिए लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग, कुक की पोस्ट के लिए लेवल सेकंड के अकॉर्डिंग, पर्सनल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग, लाइब्रेरियन की पोस्ट के लिए एकेडमिक पे लेवल फोर्टीन के अकॉर्डिंग, फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए लेवल फाइव के अकॉर्डिंग, प्राइवेट सेक्रेटरी की पोस्ट के लिए लेवल सेवन के अकॉर्डिंग, स्टेटिकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए लेवल फाइव के अकॉर्डिंग, किचन अटेंडेंट की पोस्ट के लिए लेवल वन के अकॉर्डिंग, लाइब्रेरी अटेंडेंट की पोस्ट के लिए लेवल वन के अकॉर्डिंग, लेबोरेटरी अटेंडेंट की पोस्ट के लिए लेवल वन के अकॉर्डिंग, लेबोरेटरी असिस्टेंट की पोस्ट के लिए लेवल फोर के अकॉर्डिंग, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग, सिस्टम एनालिस्ट की पोस्ट के लिए लेवल टेन के अकॉर्डिंग, असिस्टेंट की पोस्ट के लिए लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग, ड्रेसर की पोस्ट के लिए लेवल वन के अकॉर्डिंग, टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए लेवल फाइव के अकॉर्डिंग और डिप्टी लाइब्रेरियन की पोस्ट के लिए एकेडमिक पे लेवल ट्वेल्व के अकॉर्डिंग सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। चलिए बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो selection process written exam, certification verification और डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। और दोस्तों, इस वैकेंसी में जब आप अप्लाई करें तो इसका प्रिंट आउट लेकर आपको इस एड्रेस पर सेंड करना होगा। ये एड्रेस आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से इसे कॉपी कर सकते हैं। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो इस वैकेंसी में 4 मई 2022 से आप अप्लाई कर सकते हैं और इसकी लास्ट डेट 10 जून 2022 है। तो दोस्तों, एक बार फिर हम आपको बता दें कि Central University of Rajasthan ने 60 अलग-अलग पदों पर भर्ती की अधिसूचना जारी की है, जिसमें आप 4 मई 2022 से अप्लाई कर सकते हैं और इसकी लास्ट डेट 10 जून 2022 है। और इसमें शैक्षणिक योग्यता 10वीं पास, 12वीं पास, एमए और बैचलर की डिग्री मांगी गई है।